और ये मैंने कहता, दुनिया भर के कई सरवेक्षन कहता, आजादी के बाद सबसे ज्यादा एक भी छुक्टी लिये बगएर 24 गंटे में से 17 गंटे काम करने वाला कुल प्रदान मंत्री है, तो नरेंद्रमोडी मान्यवर, आजादी के बाद डेश के हर राज्य में सबसे ज्यादा किलो मिटर और सबसे ज्यादा दिन प्रवास करने वाला कोई प्रदान मंत्री है, तो नरेंद्रमोडी मान्यवर, कोई सरकारे कई सालों तक चलती है, कई सालों तक चलती है, कॉंग्रेस पार्टी की सरकार 35 साल तक अक्षून डूप से चली, कई सालों तक चलते हैं, तम 2-3-4 नीने ऐसे होते हैं, जिसको युगो तक याद किया जाता है मान्यवर, नरेंद्रमोडी सरकार, 9 साल हुए, 9 साल में 50 से ज्यादा फैसले ऐसे है, जो युगान्तिकारी फैसले है, जो इतियास के अंदर स्वर्ण अक्सरों से इन मंदीदी, मान्यवर, अद 9 अगश्ट का दिन हैं, 9 अगश्ट के दिन, मात्मा घांदी ने, हमारे आजादी के अंदोलन के एक नए अध्याय की सुरुवात की थी, उन्होंने नारा दिया था, अंग्रेजो भारत छो, क्वीट इंडिया का नारा दिया था, मोदी जी ने, ये 9 साल के अंदर, 2014 से 2023 में, लगबग 9 साल में, एक नए प्रकार का राधनीतिक युग का सु लगबग 30 साल से इस देश की राधनीती, ब्रस्टाचार, परिवारवाद और तुरुष्ट्री करन के नासूर से घ्रसीत रही, सारे के सारे जनादेश, कोई भी चुनावी विजय पराजय के आंकडों के एनालिसिस करने वाले पंडीत, सारे जय पराजय को देख ले, मोदी जी के 2014 के विजय के पहले, सारे जय पराजय, या तो ब्रस्टाचार से प्रभावित थे, ब्रस्टाचार किया इसको हटाने के लिए या तो परिवारवाद से प्रभावित थे, परिवादवाद के पीछे, जातिवाद का एक अनौरस संतान भी होता है, और तुष्ट प्रभावित जना देश थे भारतिय लोगतंत्र को ये तीन नाशुरों ने घेर लिया था नरेंद्र मोदी जी ने ब्रश्टाचार परिवारवाद और तुरुष्ट्री करन को हटा कर पॉलिटिक्स और परफॉर्मंस को ज़द दे तरजी दे और आज विकास जनता के फैसलों का नीने करता है मगर फिर भी कहीं कहीं दूर तक ब्रश्टाचार भी बेठा है बच गया है परिवारवाद तो दिखा ही पड़ता है और तुरुष्ट्री करन की राधनिती भी चलती है इसलिए मोदी जी ने आदनारा दिया है ब्रश्टाचार क्वीट इंडिया परिवारवाद क्वीट तुरुष्ट्री करन क्वीट इंडिया अगर कर लेते हैं तो इस देश की राधनिती में मोदी जी ने 2014 से एक नई यूग की शुरुआ करी है विकास के यूग की वो हमारे स्वातनत्रते सेनानियों के कलपना के भारत की निर्मिती दोजार सहितालिस के बहुत साल पहले कर देगी इसका मुझे भूडा विश्वाज है मनेवर अविश्वास का प्रस्ताव एक सम्वेदानिक प्रक्रिया है हमें कोई आपत्ती नहीं है विपक्स का उद्ये साहे कोई भी हो विपक्स का अधिकार है अविश्वास का प्रस्त पार्टियों के और घठवंदनों के चरित्र उजागर होते हैं कई बार अविश्वास प्रस्ताव आए मैंने जैसे पहले कहा मैं तीन अब विश्वास प्रस्ताव का जीक्र करना जरूर चाहूंगा दो अविश्वास प्रस्ताव है UPA सरकार के खिलाब जो हम विपक्स में थी तब लेकर आये थे और एक अविश्वास प्रस्ताव NDA सरकार के खिलाब था जो UPA जब विपक्स में थी तब लेकर थे 1993 जुलाई में नर्सीमा राव जी की कॉंग्रेस की सरकार थी उसके खिलाब अविश्वास प्रस्तावा है अब सरकार बचानी होती है नर्सीमा राव जी को बचानी थी कॉंग्रेस का मूल सिद्धान्त है एन केन प्रकारेन सत्ता में बने रहना सत्ता में बने रहने का प्रया सरकार अविश्वास प्रस्ताव जीत गई और बाद में कई लोगों को जैल की सजा हुई स्वयम नर्सी महराव जीत को हुई क्योंकि जारखन मुक्ती मुर्चा को घूश देकर अविश्वास प्रस्ताव पर विजय प्राप्त करी आज कॉंग्रेस भी आज कॉंग्रेस भी वहां बेठी है और जारखन मुक्ती मुर्चा भी वहां बेठा है मानेवर 2008 में मन मौन सिंग जी विश्वास प्रस्ताव लेकर आए विश्वास प्रस्ताव के वक्त भी एक वार यहाँ पर बरो बर्व देश में वाताण हो गाया था कि इनके पास बहुमत नहीं है बहुमत था भी नहीं और मानेवर इस सदन ने उस वक्त सबसे कलंकित घटना देखी देखनी पड़ी संसदों को करोडो रूपिय की घूस देनी पड़ी और हमारे ओनेश्ट संसद वो रूपिया लेकर पीट के सामने आए और कहा कि हमें संदक्षन चाहिए हमें रूपिया उफर किया दिया और वो सरकार बचा ली तो एक तो चरीत्र है UPA का सरकार के सामने विश्वास का प्रस्ताव आए या कोई अपरी विश्वास का प्रस्ताव न लाए इसलिए विश्वास का प्रस्ताव वो स्वयम लाए इसमें से बचने के लिए सारे सिद्धान, सारा चरीत्र सारे लोकसभा के नियम, कानून हमारी परंपरा है इसको त्याग कर एन के एन प्रकारेन सत्था को समालना और सत्था पर काभी जिनेना इसके सामने मान्यवर दूसरा एक उदान उन्नी सो निन्या में अटल जी की सरकार थी और अविश्वास प्रस्तावाय मान्यवर यह जो कॉंग्रेस ने किया वो हम कर सकते थे क्योंकि तीरानवे में नर्सिमा राउजी ने देश्ट के सारवजनिक जीवन को एक एक एकजमपल पूरा कर दिया था कि सरकार ऐसे भी बचाई जा सकती है करोड़ रुपिया दे कर भी बचाई जा सकती है हम भी कर सकते है मगर हमने नहीं किया हमने नहीं किया हमने हमारी बात रखी देश के प्रदानमंत्री अटल जी ने इसी सीट पर बैट कर अपनी बात रखी संसदों के सामने और जो कहा कि संसद का जो फैसला है मैं सर पर चड़ाऊंगा हमें कोई आपने मानेवर सिर्फ एक वाट से सरकार गई सिर्फ एक वाट से क्या हम UPA और कॉंग्रेस की तरह बचा नहीं सकते थे बचा सकते थे मगर मैंने कहाना कि कई बार संकट के समय घठबंदनों और पाटियों का चरित्र उजागर होता है UPA का चरित्र सत्ता बचाने के लिए ब्रस्टाचार करने का चरित्र है और भारतियों जनता पाटियों और NDA का चरित्र सिद्धान्तों के लिए राद दिती करने का चरित्र है